कानपूर टेस्ट का दूसरा और तीसरा दिन बारिश में धुनने के बाद ऐसा लग रहा था ये मुकाबला ड्रॉ हो जाएगा लेकिन टीम इंडिया ने ऐसा होनी नहीं दिया भारती टीम ने कानपूर टेस्ट की पांचवे दिन बांगलादोईश को एक तरफा अंदास में हरा दिया टीम इंडिया को दूसरा टेस्ट जीतने के लिए महस 95 रनो का लक्ष मिला था जिसे उसने आसानी से हासल कर लिया भारती टीम सिर्फ 17 ओवर में 3 विकेट खोकर ये मैच जीत गई भारती टीम इस जीत के बाद वर्ल्टेस चैंपेंशिप की अंग तालिका में और मजबूत हो गई और वो नमबर वन की कुरसी पर बरकरार है कानपूर में भारती टीम की जीत के स्क्रिप्ट कप्तान रोहित शर्मा और गौतम गंभीर की रनिती ने लिखी तरसल खेल की पहले दिन भी बारिश ने खलल डाला और 35 ओर का ही खेल हो पाया इसके बाद बारिश और मैदान गीला होनी की वज़े सी दूसरी और तीसरी दिन एक भी गेन नहीं फेकी जा सकी अब ऐसा लग रहा था ये मैच ट्रॉ हो जाएगा और टीम इंडिया को वर्ल्टेस चैंपियनशिप की अंग तालिका में नुकसान होगा लेकिन गंभीर रोहित के रादिया लग थे और उन्होंने आक्रमा क्रिकेट खेल कर मैच जीतने की ठानी भारती टीम के बल्ले बाजो ने टेस क्रिकेट इतिहास के सबसे तेस 50-100, 150-200 और 250 रन बना कर बता दिया कि ये मैच जीतनी के लिए क्या कुछ कर सकते हैं इसके बाद टीम इंडिया को गेन बाजो का भी साथ मिला और बुम्रह अश्विन और जडेजा की तिकडी ने बांगलादेश की हार तैग कर दी बल्ले बाजिन में ये शश्वी जयसवाल ने कानपूर में कमाल कर दिया मायहाथ के इस ओपनर ने पहली पारी में महज 51 गेंदों में 72 रन बनाए वहें दूसरी पारी में इस खिलाडी के बल्ले से 51 रन निकले ये शश्वी जयसवाल सिरीज में सबसे जादा रन बनाने वाले खिलाडी भी बने साफ है कि रोहिक की यंग ब्रिगेट कमाल है और इसे दम पर भारती टीम ने कानपूर टस्ट में जीत हासिल की